अपनी ही मौत की सेलफी भेजी मित्र को मौत से पहले फिर लगा ली फासी मचा हड कम बिजली विवा के करमचारी के परिवार में उस समय हड कम मच गया जब सुबह दोस्तों ने जानकारी दी कि वह बड़ा आत्मगाती कदम उठा लिया है गटना के जानकारी लगते ही परिवार के लोग बदहबास हालत में रिवा पहुंचे तो देखा कि उसके मौबाइल में आत्मगाती कदम उठाने से पहले एक सेलफी ली गई और दोस्त को भेजी गई है युवक आत्मगाती कदम क्यों उठाया इसकी जांश परताल समान थाना पुलिस कर रही है युवक के भाई जितेंदर दुबेदी ने बताया कि विने दुबेदी अतर रहला थाना शेत्र के पुरेना का रहने वाला है अमहिया इस्थित बिजली विभाग का रहले में पदस्त था वर्तमान में उम्री में ड्यूटी थी बीती रातरी दोस्तों के साथ परिबार में बात हुई थी लेकिन कुछ परेशान लग रहा था पूछने पर बताया था कि कोई दिक्कत नहीं है और सुबे घटना की जानकारी हुई कि आत्मगाती कदम उठाया है पूलेसर शब का पोश्ट बनम करा कर परिजिनों को सौप दिया है और मामले की जाँच कर रही है मत्रजीब कर यहां था कि आज आओ नहीं भोजन कर लूद गजाना तो ओला मैं नहीं आप आओंगा मैं थोड़ा परिसान हुँँ दो चार बच्चों को व्यस्ता रखना कुछ मैटर है इतनी बात हुई इसाम को घर में बात हुई, अपनी माताराम से बात किया, माताराम लगाई थी घर सिपों, माताराम से भी बात हुई, तो कुछ धीमी आवाज में बात कर रहा था, माताराम बोली कि क्या बात है आज बहुत धीरे बोल रहे हूँ, बोला कि हो गया इसी बात है, फिर सुगा जा प्रफी लगाने के पहले लेके बढ़ सकती आता है व्म्रे 20 लाइन अध्रेला है और यहां का थाना महिया है यह विद्धिली वहाग वे 220 के वी में उम्री में काम करता था